हेलो फ्रेंड्स, मैं सुशील त्यागी और आप चैनल जीडी लर्निंग के द्वारा ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीख रहे हैं। तो इस ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर हम एक बहुत ही important, most of the important effect या टूल्स के बारे में जानेंगे, जिसका नाम है पावर क्लिप। तो पावर क्लिप टूल के बारे में, जो कि इफेक्ट्स के अंदर पावर क्लिप ये होता है, ये सारे बहुत सारे ऑप्शन है इसके अंदर। तो इसके लिए हम एक रेक्टेंगल या एक स्क्वायर ले लेते हैं और एक इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं, कोई भी एक ऑब्जेक्ट इंपोर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हम फाइल के अंदर जाएंगे, इंपोर्ट का ऑप्शन है, इनमें से कोई भी एक इमेज इंपोर्ट कर लेते हैं। हमने ये इंपोर्ट कर ली, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया, इफेक्ट्स के अंदर हमारा पावर क्लिप है। तो पहला ऑप्शन है इसमें प्लेस इनसाइड फ्रेम, यानी कि जो हमने फ्रेम बनाया उसके अंदर हम प्लेस कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को। उसको सिलेक्ट करना पड़ता है, पहले हमने सिलेक्ट कर रखा है ऑब्जेक्ट, प्लेस इनसाइड फ्रेम करेंगे और एरो बना हुआ आ जाता है, हम जिसके अंदर इसको प्लेस करना चाहें वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं प्रोपोर्शनली उसने जो है एडजस्ट कर लिया है। फुल इमेज थी लड़की की और जो है उसने प्रोपोर्शनली कर लिया, यानी कि नीचे से पेन इसके कटे हुए हैं, इसके अंदर इनसाइड हो गए हैं। अभी लेकिन ये कंप्लीट फिट नहीं बैठी है, तो आगे चलते हैं, इफेक्ट के अंदर ही जाते हैं। पावर क्लिप में एक्सट्रैक्ट है, एडिट पावर है। अब मैं आता हूँ इसके साइड में, तो आप देखेंगे जब आप बॉक्स पे लेके आते हैं तो नीचे ऑप्शन अभी अनहाईलाइटेड है और इस पर लेके जाता हूँ तो हाईलाइट हो जाते हैं, जिसकी पहला है एडिट पावर क्लिप, दूसरा है सिलेक्ट पावर क्लिप कंटेंट्स, फिर एक्सट्रैक्ट कंटेंट्स कर सकते हैं, फिर लॉक कर सकते हैं कंटेंट टू पावर क्लिप, ताकि कोई दोबारा इसको छेड़ ना सके। मतलब लॉक कोई भी ओपन कर सकता है, लेकिन ताकि वो अपने आप से इधर उधर ना हो जाए इसलिए लॉक कर सकते हैं। तो सबसे पहले जाएंगे हम एडिट पावर क्लिप, यानी कि जो हमारा ये साइड से, ये साइड से, राइट से, लेफ्ट से और राइट से अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो हम एडिट पावर क्लिप में जाएंगे, दोबारा से क्लिक करेंगे ऑब्जेक्ट को और उसको प्रोपोर्शनली शिफ्ट के साथ जो है बड़ा कर देंगे। तो आप देख रहे हैं एक ब्लू लाइन है जो हमने ऑब्जेक्ट वो बॉक्स लिया हुआ है और ऑब्जेक्ट इसके ओवरलैप कर रहा है। हम इसको उठा के इधर उधर राइट सेंटर में भी कर सकते हैं और डबल क्लिक बाहर करेंगे, अगर कंट्रोल के साथ बाहर ऐसे क्लिक करेंगे किसी भी खाली स्पेस पे तो हम जो है इसके बाहर आ जाते हैं। और अगर आप शॉर्ट कमांड से ना आना चाहें तो यहाँ पे हमारा स्टॉप एडिट कंटेंट से इस पर क्लिक करके हम इससे बाहर आ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं, यानी कि जो हमने पावर क्लिप कमांड दी थी उसको कंट्रोल जेड ना करने के बजाय इसको हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, यानी कि हम फिर से पहले जैसा हो सकते हैं। अभी लेकिन ये हमारा बॉक्स जो है इसके अंदर हमने काम किया हुआ है, इसलिए ये क्रॉस बन के आ जाता है। अगर इस क्रॉस को हटाना चाहते हैं तो इस पर राइट क्लिक करेंगे बॉक्स के ऊपर और फ्रेम टाइप में जाएंगे और उसको नन कर देंगे। ठीक है, दोबारा करते हैं, हम दोबारा से ऑब्जेक्ट को क्लिक करते हैं और इफेक्ट में जाएंगे, पावर क्लिप के अंदर इसको प्लेस इनसाइड कर देंगे इस तरह से और फिर से एडिट करेंगे।
कई बार सिर्फ स्पेस स्पेस रख लेते हैं, जैसे कि हम एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो बनाते हैं, ठीक, ये साइड फेस है, फ्रंट फेस का बनता है, तो इस तरह से भी हम सेट कर सकते हैं। कई बार हम जो है सर्कल में इमेज को डालना चाहते हैं, कोई एक दूसरी इमेज इंपोर्ट कर लेते हैं और इफेक्ट में जाते हैं, इसको PowerClip करते हैं। इसके अंदर हमको इसका सिर्फ स्पेस स्पेस है, फेस स्पेस चाहिए, तो हम जो है इसका फेस ले लेते हैं इस तरह से। बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल है, बहुत ही इम्पोर्टेंट इफेक्ट है PowerClip, इसको सीखना बहुत ज़रूरी है। इसको हम राइट क्लिक करके नन कर देते हैं लाइन पर, एक और बॉक्स बनाते हैं और जो है इसको सी और ई प्रेस करने से इसको सेंटर लाइन कर सकते हैं। छोटा कर लेते हैं, आउटलाइन को दो कर लेते हैं, कोई भी कलर देते हैं आउटलाइन को राइट क्लिक करके इस तरह से हम जो है सेट कर सकते हैं। कोई भी जैसे डिज़ाइन बनाते हैं, इस तरह से आपने कई बार डिज़ाइन देखा होगा प्रोस्पेक्टस वगैरह में या फ्लायर में। अरेंज के अंदर जाके हम जो है इसको ऑर्डर के अंदर जाएंगे, इसको फ्रंट कर देंगे, front of the back layer, front हो गया। और जैसे कि मैंने इफेक्ट आपको सारे टूल्स सिखाए हैं, तो मैं एक टूल और आपको फिर से रिमाइंड करा देता हूँ। एक और राउंड सर्कल लेंगे और इस सर्कल को सेट करके सी और ई प्रेस करेंगे तो इस तरह से ये अलाइन हो जाता है, सेंटर लाइन और इफेक्ट अलाइन। इस पर हम क्लिक करेंगे, इस पर दूसरे को सिलेक्ट करेंगे ऑब्जेक्ट को, और यहाँ पे हम जो है ट्रिम कर देंगे, जैसे कि मैंने सिखाया था, ट्रिम कर देंगे। तो इस तरह भी हम जो है डिज़ाइन बना सकते हैं। ये PowerClip का सारा इफेक्ट्स है। तो इस तरह से हम PowerClip को कर सकते हैं। PowerClip के अंदर जो है और भी ये सेंटर कंटेंट है, इसको सेंटर करना है या फिट कंटेंट प्रोपोर्शनली करना है, ये सब मैंने अभी आपको सिखाया है, यहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे ही कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया। हम यहाँ पे जाएंगे और एक कोई और इमेज ले लेते हैं, अच्छी इमेज ले लेते हैं। तो जब हम इसको राइट क्लिक करते हैं या फिर हम अरेंज में जाते हैं, जो है इसको प्लेस इनसाइड करते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो सेंटर हो गई है, हम यहाँ से हमने ये जो ऑप्शन है ये सिलेक्ट कर रखा है, इसलिए जो है ऑटोमेटिकली सेंटर हो जाती है। तो इस तरह से हम जो है इसको कर सकते हैं। एडिट करेंगे, अभी साइड से इमेज जो है वो ठीक से नहीं सेट हुई है, तो इसको अच्छे से सेट कर सकते हैं।
एक ब्लू सर्कल जो ऑब्जेक्ट हम पहले बनाते हैं वो इस तरह से दिखने लग जाता है ब्लू कलर में, जिससे हमें पता लग जाता है कि हमारी इमेज जो है कहाँ तक सेट हो गई है। तो इस तरह से हम बाहर क्लिक करते हैं कंट्रोल के साथ, तो इस तरह से इससे हम बाहर आ जाते हैं। टू फिट साइज़ में जाएंगे, अगर हम टू हाई कर देते हैं तो पूरा पेज हमें सारा कुछ नज़र आ जाता है। तो दोस्तों ये PowerClip इफ़ेक्ट था, बहुत इंपॉर्टेंट इफ़ेक्ट है, इसको सीखना बहुत ज़रूरी है डिज़ाइनिंग में, बहुत ही हेल्प करता है डिज़ाइनिंग में, मतलब ये हमारा फिफ्टी परसेंट हेल्प करता है डिज़ाइनिंग में। तो दोस्तों अगर आपको मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। शेयर उन लोगों को ज़रूर करें जो लोग अपनी जॉब से परेशान हैं, किसी जॉब छूटती रहती है फिर लगती रहती है, तो ये काम सीख करके एक परमानेंट उनको एक ऐसा काम मिल जाएगा जिससे वो कभी भी जॉब के बिना नहीं रह पाएंगे, या जॉब नहीं करना चाहते, अगर अपना काम करना चाहते हैं तो कोई भी एक ऑफिस ओपन कर सकते हैं डिज़ाइनिंग का और प्रिंटिंग का। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।